केंद्रीय चुनाव समिति की 29 फरवरी को एक बैठक है। इस बैठक के बाद 150 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार कौन है, इसके नाम सामने आ सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं लोकसभा चुनावों की। जी हाँ, लोकसभा चुनावों की सुगबुगाहट बिल्कुल शुरू हो चुकी है और इसी दौरान भारतीय जनता पार्टी 150 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार सकती है, अपने उम्मीदवार उतार सकती है। इनमें से तीन सीटें दिल्ली की भी आती हैं। इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाली है कि आखिर दिल्ली की सीटों पर कौन-कौन से ऐसे नेता हैं जिनके नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी अपने उम्मीदवार के तौर पर इन्हें उतार सकती है। पूरी जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर है, बताएंगे आपको कि आखिर क्या है भारतीय जनता पार्टी की 2024 के लोकसभा इलेक्शंस के लिए रणनीति।
लोकसभा चुनावों की सुगबुगाहट तेज हो गई है। मार्च के पहले सप्ताह में चुनाव आयोग जहां तारीखों का ऐलान कर सकता है, तो वहीं दूसरी तरफ पार्टियों ने उम्मीदवारों की लिस्ट को लगभग फाइनल कर दिया है। कुछ दलों ने तो कई सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा भी कर दी है। उनतीस फरवरी को केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी भी 150 से अधिक सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर सकती है। आपको बता दें कि पीएम मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत कई दिग्गजों का नाम इस सूची में शामिल है। इतना ही नहीं, टाइम्स ऑफ इंडिया के सूत्रों के हवाले से खबर दी गई है कि भारतीय जनता पार्टी ने जहां उम्मीदवार फाइनल कर लिए हैं, उनमें दिल्ली की तीन सीटें भी शामिल हैं। भाजपा इन तीनों सीटों पर मौजूदा सांसदों को ही उतारने जा रही है। पश्चिमी दिल्ली से जहां प्रवेश वर्मा को एक बार फिर से चुनावी मैदान में उतारने की तैयारी है, तो भोजपुरी गायक और पूर्वांचल के बड़े चेहरे मनोज तिवारी को उत्तर पूर्वी दिल्ली से उतारा जाएगा। वहीं रमेश बिधूड़ी की अगर बात करें तो पार्टी ने एक बार उन पर फिर से भरोसा जताया है। बिधूड़ी को दक्षिणी दिल्ली सीट पर लोकसभा से लड़वाया जा सकता है। बताया जा रहा है कि दिल्ली की सात में से तीन सीटों पर नाम लगभग तय हो चुके हैं और अब इन पर केंद्रीय चुनाव समिति की मोहर लगना ही बाकी है। दूसरी लिस्ट में भारतीय जनता पार्टी अन्य सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान करेगी। अब ये साफ नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी सभी सीटों पर पुराने चेहरों को ही दावेदारी पर उतारेगी या कुछ बदलाव कर सकती है। पार्टी ने उम्मीदवारों के चयन से पहले सभी सीटों पर आंतरिक सर्वे किया और इसके नतीजों के आधार पर उम्मीदवारों के नाम फाइनल किए हैं। मनोज तिवारी, विश्वेश्वर वर्मा और रमेश बिधूड़ी के अलावा दिल्ली से मौजूदा सांसद मीनाक्षी लेखी, हर्षवर्धन, गौतम गंभीर और हंसराज भी हैं। दिल्ली में लगातार दो लोकसभा चुनावों में सभी सातों सीटों पर विपक्ष का सपूड़ा साफ करने वाली भारतीय जनता पार्टी के इस बार कुछ अलग चुनौती है। पहली बार दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने चुनाव गठबंधन किया है। इस बार दोनों पार्टियां एक साथ मिलकर भाजपा को टक्कर देने जा रही हैं। ऐसे में भाजपा उम्मीदवारों के लिए चयन को लेकर अधिक सतर्क होना बहुत ज्यादा जरूरी है। पार्टी की नजर इस बात पर भी होगी कि विपक्षी गठबंधन की तरफ से किसे चुनाव में उतारा जाए।
आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा और आप इसी तरह की खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.